हेलो एवरीवन, स्टार्ट हो चुका है थर्ड ईयर का online admission फॉर्म जो है government Jamuna Prasad Verma PG arts and commerce college Bilaspur का। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए हम उनके वेबसाइट में आ जाते हैं। कुछ ऐसा आपको देखने मिलेगा उनका नया वेबसाइट। यहीं से आप अपना online form admission form भरेंगे। तो देखिए जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा ताकि आप इस इंटरफेस में डायरेक्ट आ सकें। तो चलिए मैं यहाँ पर नीचे आ जाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए स्ट्रीम्स वगैरह दिखा रहे हैं। तो यहाँ जो आपका स्ट्रीम होगा आप उसको वो उसको ही आपको सेलेक्ट करना है। तो चलिए यहाँ पर हमने कॉमर्स ले लिया और देखिए यहाँ पर पूरे सब्जेक्ट आ चुके हैं। तो यहाँ पर दो ऑप्शनल आपको ए और बी ग्रुप दे रहा है, तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं अपना ऑप्शनल सब्जेक्ट को। देखिए तो अब यहाँ पर बोल रहा है नेम ऑफ एप्लीकेंट, तो यहाँ पर आपको अपना, अपना नाम डालना है। उसके बाद यहाँ पर डालना है फादर्स नेम आपको। उसके बाद यहाँ मदर्स नेम डालेंगे। देखिए तो अब यहाँ पर बोल रहा है डी ओ बी डालना है, आपका डेट ऑफ बर्थ, तो आपको यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा। देखिए तो यहाँ पर आप जेंडर सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर जो आपका कास्ट है वो इसको आपको रिटर्न लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप अपना कास्ट का रिटर्न लिख लेंगे। यहाँ पर आपका कैटेगरी सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आप नेशनैलिटी लिख लेंगे इंडियन। उसके बाद देखिए यहाँ ब्लड ग्रुप है, यहाँ आपका ब्लड ग्रुप पता हो तो ज़रूर डालें। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर और व्हाट्सअप नंबर डालना और यहाँ पर आप डालेंगे अपना मेल आईडी। अब यहाँ पर आप अपना आधार नंबर एंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है आपका एड्रेस, तो एड्रेस यहाँ आपको एंटर करना पड़ेगा। अब आप परमानेंट अगर आपका वही एड्रेस तो उसी को ही एंटर करेंगे यहाँ पर सेम। अब देखिए यहाँ पर बोल रहा है लोकल गार्जियन का डिटेल डालने के लिए, तो आप अपने घर के ही सेम डाल सकते हैं। अगर आप पीजी वगैरह में या बाहर से आए हॉस्टल वगैरह, तो नियर बाई में कोई आपके गार्जियन वगैरह पहचान के रिश्तेदार रिलेटिव्स रहते हैं तो उनका भी नाम यहाँ आप डाल सकते हैं एड्रेस और मोबाइल नंबर के साथ। अब यहाँ पर एड्रेस डाल देंगे, यहाँ पर उनका मोबाइल नंबर आपको डालना है। देखिए अब यहाँ पर ईमेल आईडी नहीं है तो उसको छोड़ देंगे। अब यहाँ पर आप एंटर करेंगे अपना टेंथ का मार्कशीट वगैरह का जो डिटेल है यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा। देखिए तो अब यहाँ पर आपको ट्वेल्थ का अपना डिटेल डालना है। यहाँ पर यूनिवर्सिटी डाल देंगे, सॉरी आप यहाँ पर डाल देंगे अपना बोर्ड एग्ज़ाम। यहाँ पर आपको ईयर डालना है, स्टेटस क्या था वो डालना है, यहाँ पर आप कितना मिला था आपको वो एंटर यहाँ पर करना है और परसेंट यहाँ। देखिए तो अब यहाँ पर आ जाते हैं, आप कौन से स्ट्रीम कॉलेज में लिए हैं तो आपको वहाँ यहाँ पर एंटर करना पड़ेगा वो स्ट्रीम का नाम। फिर कौन से यूनिवर्सिटी का था वो यहाँ पर आपको एंटर करना है। उसके बाद पासिंग, फिर यहाँ टोटल डाल देंगे, ऑब्टेन मतलब आपको कितना मिला था, फिर परसेंट यहाँ पर आपको एंटर करना है। देखिए तो वैसे ही आप सेकेंड ईयर का भी यहाँ पर एंटर करेंगे आप सेम।
अब देखिए यहाँ पर हमने सब डिटेल डाल दिया तो नीचे आ जाते हैं। तो यहाँ पर अगर आपका सप्ली है तो यहाँ पर वो सप्ली जिसमें आए वो सब्जेक्ट का यहाँ आपको एंटर करना है। अगर आप वहीं से ही आप पढ़े हैं, पास आउट है, तो यहाँ पर आपको छोड़ देना है, नहीं तो आप दूसरे कॉलेज से तो यहाँ पर आप वहाँ उस कॉलेज का नाम आपको यहाँ एंटर करना पड़ेगा। देखिए अब यहाँ पर बोल रहा है कि लास्ट आपका जो टाइप लास्ट ईयर था वो प्राइवेट था कि रेगुलर, तो हमारा फ़िलहाल अभी प्राइवेट है तो हम प्राइवेट ही रखेंगे। अगर आपका रेगुलर है तो आप यहाँ रेगुलर ही डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप एडमिशन नंबर ले लेंगे अपना और यहाँ पर आपको उसको एंटर करना है। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर बोल रहा है यूनिवर्सिटी इनरोलमेंट नंबर, तो इस यहाँ आपको रिज़ल्ट पे मिल जाएगा, यहाँ पर उसको एंटर कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर बोल रहा है बैंक अकाउंट डिटेल्स अगर है तो डालिए, नहीं तो इम्पोर्टेंट नहीं है तो आप उसको छोड़ सकते हैं। यहाँ अदर डिटेल्स आप इसको पढ़ लेंगे, कोई गैप वगैरह नहीं, गैप वगैरह तो नहीं था या फिर एप्लीकेंट सर्विस में तो नहीं है, ये सब आप चेक कर लेंगे अपना। उसके बाद ही आप यहाँ पर सबमिट करेंगे। देख लीजिए आप पूरा तीनों डिटेल आप अच्छे से पढ़ लेंगे, तभी यहाँ पर कुछ डिटेल आपको एंटर करना है। अगर नहीं है तो आप छोड़ सकते हैं, कोई कंपलसरी नहीं है। चलिए तो अब हम ऊपर आ जाते हैं। यहाँ पर आपको फ़ोटो डालना है जो सौ के बी के अंदर होना चाहिए, उससे ऊपर नहीं होना चाहिए, और जेपीजी होना चाहिए बोल रहा है, तो यहाँ पर हम चलिए फ़ोटो अपलोड कर देते हैं। देखिए तो यहाँ पर फ़ोटो आ चुका है। अब हम नीचे आ जाते हैं। देखिए यहाँ पर अब आप कर देते हैं सबमिट। देखिए सबमिट करने के बाद कुछ ऐसा आपको फॉर्म देखने मिलेगा। ऐसे ही आप अपना फाइनल ईयर का फॉर्म भर सकते हैं और इसको भरने के बाद आपको कॉलेज में सबमिट करना है। चलिए तो हम ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो बनाते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.